नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको माघ पूर्णमासी से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। माघ पूर्णमासी कब की रहेगी, क्या महत्व है, गंगा स्नान का क्या महत्व है, कैसे हमें स्नान करना चाहिए, दान करना चाहिए, पूजन करना चाहिए और कौन से ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे हमारी हर मनोकामना पूरी हो। पूर्णमासी के दिन भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है, सत्यनारायण भगवान का पूजन किया जाता है और ज़्यादातर लोग इस बारे में जानते हैं। इस दिन भगवान महाकाल यानी भोलेनाथ की पूजा का विशेष महत्व है। अगर आपको पुत्र की इच्छा है तो इस दिन शिवलिंग पर धतूरे का फल ला करके चढ़ाना चाहिए। फूल वालों पर मिल जाते हैं आसानी से, उनसे बोल दें एक दिन पहले, वह आपको ला करके दे देंगे। धतूरे का फल जो है शिवलिंग पर अर्पण करना चाहिए। इस दिन भगवान शिव जी का पंचामृत से अभिषेक करें। उसके बाद में आप शुद्ध जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। फिर आप केसर युक्त जल भगवान शिव को अर्पण करें। फिर उसके बाद में फल, फूल, माला, पान के पत्ते, सारी चीज़ें भगवान शिव जी को अर्पण करें। उससे पहले जब आप सुबह स्नान करें तो गंगा जल डाल करके स्नान करना है, क्योंकि इस दिन गंगा स्नान का विशेष महत्व है। शाही स्नान होता है, गंगा स्नान होता है इस दिन, तो आप गंगा जल डाल के स्नान करें। उसके बाद में सूर्यदेव को अर्घ दें। सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद में भगवान शिव की पूजा करें। फिर आपको इस दिन गौ माता की पूजा भी करनी है। गौ माता को मीठा जरूर खिला करके आएँ। इस दिन आपको सत्यनारायण भगवान की कथा करनी है और सालग्राम जी पर तुलसी के पत्ते अर्पण करने हैं। ये सबसे ज़्यादा महत्व है। पहला उपाय यह है कि आपको ग्यारह पत्ते, ग्यारह तुलसी के पत्ते सालग्राम जी पर अर्पण करने हैं। अपनी मनोकामना बोल करके आपकी मनोकामना पूरी होगी। दूसरा उपाय यह है कि इस दिन शाम के समय आपको, आप सुबह तो सत्यनारायण भगवान कथा कर ही लें संकल्प पूर्वक, फिर शाम के समय आपको दो दीपक जलाने हैं, एक भगवान शिव के सामने अपनी इच्छा बोल करके और एक भगवान विष्णु के सामने, दोनों दीपक चौमुखी जलाने हैं। इस दिन गौ माता की पूजा का विशेष महत्व है। अगर आपकी कोई इच्छा अधूरी रह रही है, मनोकामना पूरी नहीं हो पा रही, तो इस दिन आप गौ माता को मीठा खिलाएं और उस समय आप गौ माता के मस्तक पर टीका लगाएं, उनको एक वस्त्र भी अर्पण कर सकते हैं। हाथ जोड़ करके नमस्कार करें। शाम के समय जब आप भगवान शिव के सामने दीपक जला रहे हों तो संभव हो सके तो आप पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके उनकी परिक्रमा भी करें। इसका विशेष महत्व होता है पूर्णमासी के दिन बट वृक्ष की। अगर बट वृक्ष और पीपल एक साथ हैं तो जरूर आपको दीपक जला के परिक्रमा करनी चाहिए और कच्चा सूत लपेटना चाहिए। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। बहुत ही अच्छा उपाय है ये।
इस दिन आपको सूर्यदेव को जब अर्घ दे रहे हों तो उस समय आपको ध्यान रखना चाहिए कि सूर्यदेव के मंत्रों का जाप करते हुए सूर्यदेव को अर्घ दें और साथ ही जो जल है वह जमीन पर सीधा ना गिरे। इस दिन तुलसी की पूजा जरूर करनी चाहिए। तुलसी की पूजा करने से माता लक्ष्मी का वास होता है, घर में भरपूर धन आता है, आ रही सारी व्याधाएं, सारी परेशानी, सारे दुख दूर हो जाते हैं। जो व्यक्ति प्रतिदिन तुलसी माता के सामने दीपक जलाते हैं, तुलसी माता के सामने दीपक जलाना, साथ ही आपको वहाँ पर स्वास्थ्य चिन्ह बनाना, घर के मेन दरवाजे पर स्वास्थ्य चिन्ह बनाना, इन सब का विशेष महत्व है। तो ये पूर्णमासी 16 तारीख की रहेगी, 16 फरवरी की पूर्णमासी है। इस दिन बुधवार है और इस दिन वैसे पूर्णमासी 15 तारीख को ही रात को नौ बजकर के इकतालीस मिनट पर प्रारंभ हो जाएगी। नौ इकतालीस से यह प्रारंभ हो जाएगी। इसका विशेष महत्व है। इस दिन पुष्य नक्षत्र भी है। उसके बाद में 16 तारीख को रात के दस बजकर के सत्ताईस मिनट तक यह तिथि रहेगी। तो इसलिए इसका महत्व ज़्यादातर 16 तारीख का रहेगा। जो चतुर्दशी में पूजा करते हैं वह 15 तारीख का व्रत रख सकते हैं। तो पूर्णमासी का इसका विशेष महत्व, बड़ी पूर्णमासी है, तो आप ये पूजन करें, भगवान शिव की पूजा करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।